नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Knowledge Vaani यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आर्थिक सर्वेक्षण 2019 यानी कि Economical Survey 2019 से रिलेटेड 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs को डिस्कस करेंगे और इसके साथ ही हम आपको बताएंगे कि आर्थिक सर्वेक्षण होता क्या है और इसे कब पेश किया जाता है। दोस्तों ये जो MCQs होंगे ये आपके exam के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे और exam में पूछे जा सकते हैं, इसलिए आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना है। और दोस्तों हमारे चैनल Knowledge Vaani को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप इस वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर हमें कमेंट में अपनी राय दे सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो और जानते हैं आर्थिक सर्वेक्षण 2019 से रिलेटेड जानकारी को। सबसे पहले दोस्तों हम आपको बताएंगे कि जो आर्थिक सर्वेक्षण है ये कहते किसे हैं। तो दोस्तों जो आर्थिक सर्वेक्षण होता है ये आर्थिक मामलों के विभाग, भारत का वित्त मंत्रालय और केंद्रीय बजट से पहले जो है हर साल संसद में जो ये आर्थिक सर्वेक्षण है इसको प्रस्तुत किया जाता है। यानी कि जो आर्थिक सर्वेक्षण है ये आर्थिक मामलों के विभाग और भारत का वित्त मंत्रालय प्रस्तुत करता है और ये हमेशा केंद्रीय बजट, जो भी केंद्रीय बजट होता है, सेंटर का बजट होता है, उससे पहले हर साल संसद में जो है इसको प्रस्तुत किया जाता है। दोस्तों यहाँ पे संसद की बात की जाइए की जा रही है तो संसद आपको पता है जो संसद है ये तीन चीज़ों से मिलकर बनती है, जो लोकसभा है, राज्यसभा है और राष्ट्रपति, ये तीनों से। तो ये जो है लोकसभा और राज्यसभा दोनों में जो है ये पेश किया जाता है जो आर्थिक सर्वेक्षण है ये। तो दोस्तों ये केंद्रीय बजट से पहले पेश किया जाता है और केंद्रीय बजट से रिलेटेड वीडियो भी आपको हम जल्द ही इन डिटेल और MCQs में प्रोवाइड करा देंगे। नेक्स्ट जानते हैं इसका पॉइंट। तो दोस्तों बता दें कि यह जो है आर्थिक सर्वेक्षण मुख्य आर्थिक सलाहकार वित्त मंत्रालय के मार्गदर्शन में जो है तैयार किया जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यह देश के वार्षिक आर्थिक विकास पर मंत्रालय का अवलोकन होता है। यानी कि जो मंत्रालय है, वित्त मंत्रालय है और आर्थिक मामलों का विभाग है, वह देश का जो वार्षिक यानी कि पूरे वर्ष का जो आर्थिक विकास है, इकोनॉमिकल जो डेवलपमेंट है वो किस तरह से रहा है उसके बारे में इसमें देखा जाता है, बताया जाता है। और दोस्तों बता दें कि जो वित्त मंत्रालय है और भारत सरकार है और जो है आर्थिक सर्वेक्षण का एक प्रमुख वार्षिक दस्तावेज पिछले 12 महीनों में भारतीय अर्थव्यवस्था में विकास की समीक्षा करता है। यानी कि जो पिछले 12 महीने गए हैं उसमें भारतीय अर्थव्यवस्था में कितना विकास हुआ है कितना नहीं, इसकी समीक्षा इस आर्थिक सर्वेक्षण में की जाती है। और प्रमुख विकास कार्यक्रमों का प्रदर्शन का सारांश इसमें दिया जाता है। लघु से मध्यम अवधि में अर्थव्यवस्था पर सरकार की नीतिगत पहलों और संभावनाओं पर इस सर्वेक्षण के द्वारा प्रकाश डाला जाता है। चलिए जानते हैं कुछ और फैक्ट्स। दोस्तों बता दें कि ये जो दस्तावेज है ये बजट सत्र के दौरान संसद के दोनों सदनों में यानी कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों में जो है इसको पेश किया जाता है। दोस्तों वित्त और कॉर्पोरेट मामलों की जो मंत्री हैं जिनका नाम है निर्मला सीतारमन। दोस्तों बता दें कि, कि सेंट्रल कैबिनेट से रिलेटेड वीडियो भी हम आपको जल्द ही चैनल पे प्रोवाइड करवा देंगे, आप हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। तो वित्त और कॉर्पोरेट मामले के जो मंत्री हैं वर्तमान में वो निर्मला सीतारमण हैं और इन्हें इन्होंने वर्ष से 19 का जो आर्थिक सर्वेक्षण है वो संसद में पेश किया है। और दोस्तों बता दें कि इस सर्वेक्षण के अनुसार 2019 से 20 में विकास दर में तेजी आएगी और इसके 7% रहने का अनुमान है इस आर्थिक सर्वेक्षण में। दोस्तों बता दें कि जो 7% की वृद्धि है, वृद्धि दर है, इसका मतलब है कि भारत दुनिया में सबसे तेज गति से आगे बढ़ता रहेगा। और दोस्तों बता दें कि पिछले वित्त वर्ष 2018 से 19 में सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी की जो वृद्धि दर थी वो 5 साल के न्यूनतम स्तर पर थी, जो थी 6.8%। तो ये तो हुआ आर्थिक सर्वेक्षण से संबंधित जानकारी, ये होता क्या है, इसको कहाँ पेश किया जाता है और इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। चलिए अब जानते हैं जो इनसे रिलेटेड जो 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चलिए देखते हैं पहला MCQ। तो सबसे पहला MCQ है आपके सामने कि आर्थिक समीक्षा 2019 के अनुसार वित्त वर्ष 2025 तक 5 लाख करोड़ यानी कि 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनने के लिए भारत को प्रतिवर्ष कितना प्रतिशत ग्रोथ यानी कि वृद्धि हासिल करनी होगी। तो आपको सही उत्तर कमेंट में हमें अभी बताना है। तो अपना सही उत्तर आप हमें 3 सेकंड के अंदर दे सकते हैं। इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए 7%। जैसे कि हमने अभी आपको फैक्ट्स में बताया है कि आर्थिक समीक्षा 2019 के अनुसार 2024 से 25 तक 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था के लिए 8% की सतत वास्तविक जीडीपी विकास दर की जरूरत है, जबकि भारत को प्रतिवर्ष 7% की ग्रोथ हासिल करनी होगी अगर भारत को 5 लाख ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बननी है। और दोस्तों ये लक्ष्य जो है 2025 तक निर्धारित किया गया है। तो एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि आर्थिक समीक्षा के अनुसार 5 लाख करोड़ ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनने के लिए भारत ने जो है कितने वर्ष का लक्ष्य रखा है, तो किस वर्ष तक, यानी कि 2025 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वच्छ भारत मिशन के तहत देश के कितने प्रतिशत लोगों की शौचालय तक पहुंच सुनिश्चित की गई है, यानी कि कितने प्रतिशत लोगों के पास जो है शौचालय है। तो ये स्वच्छ भारत मिशन के तहत आर्थिक समीक्षा में बताया गया है कि कितनों के पास है, तो इनका प्रतिशत बताना है। तो अपना सही उत्तर आप हमें कमेंट में दे सकते हैं। इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए 93.1%। तो 93.1% लोगों को जो है शौचालय तक इनकी पहुंच करा दी गई है। दोस्तों बता दें कि आर्थिक समीक्षा जो है 2019 इसके अनुसार जिन लोगों की शौचालय तक पहुंच है उनमें से छियानवे दशमलव छः प्रतिशत ग्रामीण भारत में उनका उपयोग कर भी रहे हैं। 30 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में 100% व्यक्तिगत घरेलू शौचालय यानी कि IHHL की कवरेज भी की जा चुकी है। तो, तो 93.1% लोगों तक शौचालय की जो है पहुंच सुनिश्चित कर दी गई है, ऐसा आर्थिक सर्वेक्षण में समीक्षा में बताया गया है। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट है कि आर्थिक समीक्षा के अनुसार 2021 से 31 के दौरान कामकाजी आयु वाली आबादी में मोटे तौर पर प्रतिवर्ष कितनी वृद्धि होगी। तो आर्थिक समीक्षा में कितने परसेंट की वृद्धि बताई गई है तो ये बताना है। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी 9.7 मिलियन। दोस्तों जो आर्थिक समीक्षा है इसमें कहा गया है कि 2021 से 31 के दौरान जो कामकाजी आयु वाली आबादी है, यानी कि जो काम वगैरह करती है, वो मोटे तौर पर 9.7 मिलियन प्रतिवर्ष और 2031 से 41 के दौरान 4.2 मिलियन प्रतिवर्ष इसकी जो वृद्धि है वो होगी। इसमें कहा गया है कि 2021 तक राष्ट्रीय कुल गर्भ, गर्भाधारण दर और प्रतिस्थापन दर जो है वो कम रहने की संभावना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट है आर्थिक समीक्षा 2019 की घोषणा के दौरान पवन ऊर्जा में भारत को अब कौन से स्थान पर बताया गया है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, तो इसका सही उत्तर आप हमें कमेंट में जल्दी से दें। इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी चौथा। दोस्तों बता दें कि जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमन, इनके द्वारा संसद में पेश किए, पेश किए गए आर्थिक सर्वेक्षण में यह कहा गया है कि पवन ऊर्जा के क्षेत्र में अब भारत चौथे स्थान पर आ जाएगा, सौर ऊर्जा के क्षेत्र में पांचवें स्थान पर आ जाएगा और नवीन नवीकरणीय ऊर्जा जो संस्थापित क्षमता के क्षेत्र हैं उसमें जो भारत है अब वर्तमान में पांचवें स्थान पर उपलब्ध है। भारत में ऊर्जा दक्षता कार्यक्रम की बदौलत ही पचास हजार करोड़ रुपए की बचत हुई है। सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में एक सौ आठ दशमलव अट्ठाईस मिलियन टन की जो है कमी हुई है। तो पवन ऊर्जा में भारत का जो अब स्थान है वो चौथा है, ऑप्शन सी होगा सही उत्तर। और अगर बात करें सौर ऊर्जा के क्षेत्र में तो वहाँ पर भी इसका, इसका जो है पांचवा स्थान है और नवीनकरणीय ऊर्जा संस्थापित क्षमता में अगर बात करें तो इसका पांचवा स्थान है। तो ये आपको डिटेल याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि आर्थिक समीक्षा 2019 के अनुसार भारत में इलेक्ट्रिक कारों की बाजार में जो हिस्सेदारी है वो मात्र 0.06% है। यानी कि भारत में जो बाजार है, जो भी मार्केट है, उसमें जो इलेक्ट्रिक कार्स हैं उनकी जो परसेंटेज है वो सिर्फ 0.06% है, ये भी आपको याद रखना है। जबकि नॉर्वे में इसका कितना प्रतिशत है ये बताना है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 39%। तो नॉर्वे में इसका सबसे ज़्यादा 39% है। बता दें कि भारत में स्वच्छ ईंधन एवं पर्यावरण देखभाल के बारे में आर्थिक समीक्षा 2019 में कहा गया कि भारत में इलेक्ट्रिक कारों की बाजार में जो हिस्सेदारी है वो मात्र शून्य दशमलव शून्य छः प्रतिशत है, जबकि चाइना में यह 2% और नॉर्वे में यह 39% सबसे अधिक है। नेक्स्ट है कि आर्थिक समीक्षा 2019 में न्यूनतम वेतन के बारे में नियमित अधिसूचनाओं के लिए श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के अंतर्गत किस व्यवस्था का प्रस्ताव किया गया है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यहाँ पे इसका क्वेश्चन का सही उत्तर होगा option A national level dashboard. तो नेशनल लेवल डैशबोर्ड व्यवस्था का प्रस्ताव श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के अंतर्गत किया गया है न्यूनतम वेतन के बारे में नियमित अधिसूचनाओं के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2019 के अनुसार कृषि क्षेत्र में महिलाओं की जो भागीदारी है 2015 से सोलह में बढ़कर कितने प्रतिशत हो गई है ये बताना है।
तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए 13.9%। दोस्तों आर्थिक सर्वेक्षण 2019 ये बताता है कि जो कृषि क्षेत्र है उसमें महिलाओं की भागीदारी 2015 से 16 में जो है बढ़कर 13.9% हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2019 के अनुसार सकल पूंजी निर्माण यानी कि GCF 2017 से 18 में कृषि क्षेत्र में सकल पूंजी निर्माण कितना प्रतिशत रहा है ये बताना है। तो कृषि के क्षेत्र में जो सकल पूंजी निर्माण रहा है वो रहा है दोस्तों ऑप्शन डी 15.2%। तो 15.2% जो है ये कृषि क्षेत्र में सकल पूंजी निर्माण का प्रतिशत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2019 से 20 किसके द्वारा पेश हाल ही में किया गया है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, हमने फैक्ट में आपको बता दिया है। जो आर्थिक सर्वेक्षण है वो निर्मला सीतारमन जो कि वित्त व कारपोरेट मंत्रालय के मंत्री हैं उनके द्वारा पेश किया गया है। नेक्स्ट और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक सर्वेक्षण को बजट सत्र के दौरान संसद के किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है। तो जब संसद में जो है आर्थिक सर्वेक्षण जो है जब बजट सत्र होता है तो उस दौरान संसद के दोनों सदनों लोकसभा और राज्यसभा दोनों में पेश किया जाता है, जैसे कि हमने आपको फैक्ट में बताया। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, दोनों लोकसभा और राज्यसभा दोनों में आर्थिक सर्वेक्षण को पेश किया जाता है। दोस्तों ये थे आर्थिक सर्वेक्षण से रिलेटेड 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आप इनको ढंग से तैयार कर लीजिएगा, इसमें अपना रिवीजन, इसको दोबारा से वीडियो को देख के आप इसमें अपना टेस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें जो है अगर आपको वीडियो को अच्छा लगता है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड के साथ, और कमेंट में अपनी राय दे सकते हैं कि अगर आपको लगता है कि वीडियो में कोई और सुधार किया जा सकता है तो उसको हम डेफिनेटली करेंगे। और दोस्तों वीडियो जो है अब आगे से प्रॉपर बनाने की कोशिश करेंगे, समय ना मिल पाने के कारण वीडियो को प्रॉपर नहीं बना पा रहे थे। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, अब मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। Thanks for watching.